इंटरनेशनल मैनेजमेंट ओरिएंटेशन की जरा बात कर लेते हैं, ये है क्या? इसका मतलब देखो, आ, अगर मैं आपको समझाऊं, देखो कोई भी जब हम बिजनेस करते हैं, आ, मैं हाँ चलो मैं आपको रिलेट करके, क्योंकि आप लोग इंटरनेशनल बिजनेस पढ़ रहे हो तो मतलब मैक्सिमम स्टूडेंट आप में से कॉमर्स स्ट्रीम के रहे हैं, और कॉमर्स के नहीं भी अगर आप हैं तो आप इंटरनेशनल बिजनेस पढ़ रहे हो, दैट मीन्स आप b.com, bcom ऑनर्स, इन्हीं कोर्सेज, बीबीए, इन्हीं कोर्सेज में हो। तो इसका मतलब है स्टूडेंट आपने बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट पढ़ा ही होगा और इसके अंदर आपने मार्केटिंग पढ़ा ही होगा। और क्योंकि अगर आपने मार्केटिंग पढ़ा है तो मार्केटिंग को मार्केटिंग फिलोसफीज के बिना नहीं पढ़ा जा सकता। अगर आपको मार्केटिंग पढ़नी है तो मार्केटिंग की जो फिलोसफीज होती हैं वो पढ़नी पड़ती है। अगर मैं आपको रिकॉल कराऊं तो आपने पढ़ा होगा कि मार्केटिंग फिलोसफी में एक होता है प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट, ठीक है, एक होता है स्टूडेंट्स हमारे पास प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट, एक होता है हमारे पास सेलिंग कॉन्सेप्ट, एक होता है हमारे पास मार्केटिंग कॉन्सेप्ट और एक हमारे पास होता है सोसाइटल मार्केटिंग कॉन्सेप्ट, है ना। ऐसे करके आपने प्रिंसिपल्स पढ़े होंगे ना मार्केटिंग के। क्या मतलब है फिलोसफीज का? इसका फिलोसफीज का मतलब है भाई तुम धंधा कर रहे हो, हर किसी का अपने धंधे का एक अलग विजन है, ठीक है। देखो लोग बड़ा आसान हो जाता है कहना कि ये कर लो वो कर लो, ऐसा नहीं होता। That everybody has a different mindset, उनका एम अलग है, उनकी स्ट्रैटेजीज अलग हो सकती हैं, तो इसलिए कभी किसी सक्सेसफुल इंसान को कॉपी नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं करना चाहिए। कुछ अच्छी चीजें आप सीख सकते हो लेकिन पूरी तरीके से कॉपी कभी नहीं करना चाहिए। रीजन क्या है कि उनका स्ट्रैटेजीज अलग हो सकता है, उनका बिजनेस अलग हो सकता है, जिसकी वजह से उनको जो यील्ड आ रहा है वो अलग आएगा, है ना। तो आप जब अपना बिजनेस करते हैं तो आपके अंदर को आप एक प्रिंसिपल पढ़ के बैठे होगे, आई थिंक आपको याद होगा, एक वर्ड होता है कंटिजेंसी स्टूडेंट। कंटिजेंसी का मतलब ही होता है केयरफुल एप्लीकेशन। भाई तुमको समझा दिया है लेकिन तुम इसको ऐसे रेडीमेड सॉल्यूशन नहीं मान सकते, तुम्हें बता दिया ऐसे कर सकते हैं, लेकिन अगर तुम्हारी सिचुएशन हो तो उसको मॉडिफाई करो। तो फिलोसफीज होती है, कुछ है जो प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट मानते हैं। अब मैं थोड़ा सा ज्यादा इनके बारे में डिस्कशन नहीं, डिस्कशन नहीं करना, मैं हमारा सिलेबस का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो अगर हम डिस्कस करते हैं इनके बारे में तो प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट, पहले प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट, आईफोन है। IPhone believes in what? Product concept. Why? क्योंकि आईफोन ये कहना चाहता है कि मैं बेस्ट क्वालिटी का सामान बनाऊंगा भाई, मैं क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। अगर मैं बेस्ट क्वालिटी का सामान बनाऊंगा, सामान अपने, that is called product concept. Production concept कहता है कि भाई मुझे उससे मतलब नहीं है क्वालिटी से। मैं बनाऊंगा क्वांटिटी, क्वांटिटी में बनाऊंगा, सस्ता रखूंगा, लोग अपने आप लेंगे। सेलिंग कॉन्सेप्ट कहता है मुझे कुछ मतलब नहीं है, मुझे तो बस कैसे भी एग्रेसिव तरीके अपनाने हैं, सेल्समैन पे सेल्समैन हायर करूंगा, लोगों को चिपका दूंगा, कैसे भी करके प्रोडक्ट बिक जाना चाहिए। मार्केटिंग कॉन्सेप्ट कहता है कि कस्टमर की नीड को समझूंगा फिर प्रोडक्ट बनाऊंगा। सोसाइटल मार्केटिंग कॉन्सेप्ट कहता है कस्टमर की नीड को समझूंगा जरूर, लेकिन एक कस्टमर की नीड को पूरा करने के लिए दूसरे को नहीं नुकसान पहुंचाऊंगा, राइट। फिलोसफीज है। वैसे ही हमारे पास ये है कि जब आप इंटरनेशनल बिजनेस करने जाते हैं तो आपके दिमाग में कुछ स्ट्रैटेजीज होती हैं, ठीक है, मतलब कुछ माइंडसेट होता है कि आप कौन से माइंडसेट के साथ बिजनेस करना चाह रहे हैं। तो that is called international management orientation, कि क्या-क्या तरीके हैं अपने बिजनेस को दूसरे देश में ले जाने के लिए। दूसरे देश में जब मैं अपने बिजनेस इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, ओरिएंटेशन वर्ड आप लोग ऑलरेडी अच्छे से जानते हैं, इंट्रोडक्शन। तो मैं अगर अपने बिजनेस को दूसरे देशों में इंट्रोड्यूस कर रहा हूं तो कैसे इंट्रोड्यूस करूंगा। सबसे पहले स्टूडेंट देखा है एथीनोसेंट्रिक, ठीक है, पूरा हटाते हैं। पहले आप समझो कि ये जो एथीनो है ये कहां से आया है। होपफुली स्टूडेंट आपने एक वर्ड पढ़ा होगा एथनिसिटी। हम कहते हैं ना कि भाई इस बार दिवाली आ रही है, एथनिक वेयर पहनेंगे। What is ethnic wear? Ethnic wear का मतलब है जिस भी कल्चर के आप हैं, ठीक है, उस पर्टिकुलर कल्चर का अपनी एक वैल्यूज होती है और वैल्यूज के साथ अपने कस्टम होते हैं और कस्टम के साथ ही आपके कुछ वो भी होते हैं कि हम इस इवेंट पे ऐसे कपड़े पहनते हैं। एथनिक वेयर का मतलब हमारे जो इंडियंस के हिसाब से हम बात करते हैं तो लड़कों के लिए जनरली वो धोती कुर्ता, कुर्ता पजामा ये आ जाता है। लड़कियों के लिए हम फिर साड़ी की प्रेफरेंस की बात करते हैं, राइट। तो दैट इज एथनिक, है ना, उसी वर्ड से ये आया है एथनोसेंट्रिक। मतलब भाई मैं बहुत एथनिक को, मैं बहुत ही एथनोसेंट्रिक हूं, मतलब मैं बहुत ही ज्यादा अपनी एथेंटिसिटी से जुड़ा रहना चाहता हूं। मतलब मैं ये बिलीव कर रहा हूं, मैं कोई भी बिजनेस कर रहा हूं, अब मैं किसी इंटरनेशनल मार्केट में जाना चाह रहा हूं, बट विद दैट बिलीफ कि मेरा प्रोडक्ट तो भाई सुपीरियर है, ठीक है, मेरा जो प्रोडक्ट है वो तो सुपीरियर है और अगर वो दूसरी मार्केट में जाएगा तो वो वहां भी सुपीरियर ही होगा। मैं ये मानना ही नहीं चाह रहा हूं कि अगर मैं अपने प्रोडक्ट को लेके किसी और कंट्री में जा रहा हूं तो उस कंट्री में ये प्रोडक्ट का कॉम्पिटिटर कोई और बड़ा भी हो सकता है, तो मुझे कुछ और करना चाहिए। नहीं, मैं ये मान रहा हूं कि ये प्रोडक्ट मैं लेकर के जा रहा हूं दूसरी कंट्री में और मेरा मेरा जो प्रोडक्ट है मेरी कंट्री में क्योंकि सुपीरियर है तो वो दूसरी कंट्री में भी सुपीरियर ही होगा। तो जब आप इस अप्रोच के साथ किसी और कंट्री के अंदर बिजनेस करने जाते हैं तो इसे आप क्या कहते हैं, इसे आप कहते हैं एथनोसेंट्रिक ओरिएंटेशन, ठीक है, कि आप अपनी एथनिसिटी ही मेंटेन करना चाह रहे हो, आप अपने आप को मॉडिफाई ज्यादा नहीं करना चाह रहे कि मैं दूसरे देश में जा रहा हूं तो ये देखूंगा वो, नहीं नहीं नहीं, आपको लगता है ये that you are the best, if you are the best तो you will do things in a manner as you like, right. अब चलो पढ़ते हैं। In this approach, the management of company assumes that the domestic products are superior and can be sold as it in, in any foreign country. कि भैया जो हम सामान बना रहे हैं भाई बढ़िया है और ऐसे ही दूसरे कंट्री में बिकेगा। तो as a result the marketing strategy which is being implemented in the domestic market should also be applied in the foreign countries market. तो भाई जब तुम्हें पता है कि तुम इस देश में कैसे बेच रहे हो और तुम्हें पता है कि तुम्हारा प्रोडक्ट सुपीरियर है, तो अगले देश में जाके भी तुम वैसे ही बेचोगे, कुछ खास चेंजेस ना होगे। अच्छा, इसको समझने के लिए हम बात करते हैं लुई विटो। अब लुई विटो को फर्क नहीं पड़ता कि उसका सामान मतलब थाईलैंड जाके बिक रहा है, वियतनाम जाके बिक रहा है, फिलीपींस में जाके बिक रहा है, इंडोनेशिया में बिक रहा है या इंडिया में बिक रहा है, उसे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। उसे पता है कि मेरा जो ब्रांड है वो लग्जरी ब्रांड है, ठीक है। मैं, आ, मैं जिस भी कंट्री में ओरिजिनेटेड हूँ, लुई विटो वी एम एच के ओनर मैं हम, मतलब है यूरोप से, इसके ओनर यूरोप से हैं और उसके बाद शायद अभी वो यूएस में है। लाइक मैं सच में दिमाग से निकल गया, मैंने पूरी केस स्टडी पढ़ी थी लेकिन दिमाग से निकल गया, but that I am sure कि इसके जो ओनर है मेन, ठीक है, लुई विटो के जो मेन ओनर है, ठीक है, आ, आ, बर्नार्ड आर्नोल्ट ऐसे करके नाम है उनका, बर्नार्ड आर्नोल्ट, ठीक है, वो है मतलब कहीं यूरोप में कहीं के, एंड then बाद में वो शिफ्ट हो गए। खैर चलो, अब ये मैं क्यों बता रहा हूँ, उन्हें पता है कि मैं यूएस में हूँ, मेरा ब्रांड यहाँ सुपीरियर है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई कि मैं इंडिया में जा रहा हूँ, इंडिया जैसा भी देश है यूएस के बराबर इनकम में है या नहीं है, that is not none of my concern. मेरा प्रोडक्ट अपने कस्टमर वहां भी वैसे ढूंढेगा, तो मैं अगर यहाँ पे प्रीमियम हूं तो वहां भी प्रीमियम ही रहूंगा, मैं अपनी कैटेगरी लो नहीं करूंगा, ठीक है। मैं यूएस में भी टीवी पे एडवर्टीजमेंट नहीं देता, मैं यहाँ भी टीवी में एडवर्टीजमेंट नहीं दूंगा, ठीक है। मैं यूएस में भी न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट नहीं देता, मैं यहाँ भी नहीं दूंगा, दैट्स इट। मैं बिना एडवर्टीजमेंट के सिर्फ नामों से चलता हूं तो मैं नाम से ही वहां पे चलूंगा। मैं ऐसे नहीं करूंगा कि इंडियन मार्केट में कस्टमर टैप करने के लिए मैं फिर कोई भी मार्केटिंग टेक्निक अपनाऊं, बिल्कुल नहीं करूंगा, right. So this orientation is followed by the domestic companies as well as the international companies. These companies fail to see that the consumers belonging to different countries have different tastes and preferences. It is also referred as tunnel vision, as innovation and flexibility is, of course, क्योंकि टनल में क्या है कि भाई तुम सिर्फ सीधा देखते रहते हो। आप कभी शादी में जाते हैं तो लड़का जिस घोड़े पे बैठ के जाता है, तो आप कभी देखना कि घोड़े के दोनों तरफ ना इस तरीके से ना वो लगा देते हैं एक, क्यों लगाते हैं? ताकि ऐसा ना हो कि कहीं भाई जब वो लेकर जा रहे हो घोड़े की नजर इधर उधर पड़ जाए और कुछ अच्छा दिख जाए तो घोड़ा उधर ही भाग ले, तो, तो घोड़ा ही गिर जाएगा, बाराती किसी और की होनी होगी, लेके कोई और जा रहा होगा, इसीलिए वो लगाते हैं। तो ये टनल विजन है कि भाई मुझे नहीं मतलब, भाई मैंने ऐसे लगा दिया है, अब मैं ऐसे ही देखूंगा, दाएं बाएं क्या हो रहा है मुझे कोई मतलब नहीं। That is called ethnocentric orientation, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो आगे हमारे पास दिया हुआ है पॉलीसेंट्रिक। अब पॉलीसेंट्रिक जैसे मैंने कहा ना, बिलीफ्स हैं कि मैं कैसे अपने बिजनेस को दूसरे देश में ले जाके प्रोजेक्ट करता हूं, मैं कैसे अपने बिजनेस को दूसरे देश में ले जा करके इंट्रोड्यूस करता हूं, ये अपने अपने व्यूज है। तो एथेनोसेंट्रिक में हमने समझ लिया कि इनका जो व्यूज है वो सिर्फ किस चीज का है, वो इस बात का है कि भाई जैसा यहां हूं वैसा वहां रहूंगा। लेकिन जो पॉलीसेंट्रिक है वो इससे क्या हो जाता है, अपोजिट। ये समझते हैं इस बात को कि दुनिया पूरी सेम नहीं है, दुनिया गोल जरूर है लेकिन दुनिया सेम नहीं है। सेम नहीं होने का मतलब है भाई जो चीज मैं अपने देश में बेच रहा हूं, मैं अगर दूसरे देश में जाऊंगा तो मुझे उनकी रिक्वायरमेंट्स को समझना पड़ेगा, और अगर मैं उनकी रिक्वायरमेंट को समझूंगा, उनकी वांट्स को समझूंगा, जरूरतों को समझूंगा, तो मुझे अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, उस, अपना प्रोडक्ट डिजाइन डेवलपमेंट, सब कुछ उनके अकॉर्डिंग करना। ऐसा नहीं मैं हठी होके नहीं जा सकता कि भाई यही है और यही बेचता रहूंगा, ऐसा नहीं होगा। मुझे मॉडिफाई, जैसे एक एग्जांपल देता हूं, आपको पता होगा स्टूडेंट, जो ये बड़े बड़े ब्रांड है जैसे कि डव हो गया, गार्नियर हो गया, ठीक है, और एक और कोई और एग्जांपल ले लो जो बड़े बड़े जो आपने ब्रांड्स अपने घर में कभी यूज किए होंगे। अब ये ब्रांड फॉरेन कंट्रीज के अंदर मैक्सिमम में वो बॉटल्स के अंदर अपने शैम्पू और कंडीशनर बेचते हैं, ठीक है। वहां शैशे का कॉन्सेप्ट ज्यादा नहीं है क्योंकि परचेजिंग पावर लोगों की हाई है, तो कौन जाएगा सुबह सुबह यूएस में बंदा उठ करके चलो जाके पॉइंट फाइव सेंट का ले आता हूँ। तो ज्यादातर वहां पे क्या होता है, ज्यादातर वहां पे वो लोग किसमें बेचते हैं, बड़ी बड़ी बॉटल्स के अंदर, क्योंकि they have high paying capacity. But when they entered into Indian market they realised कि इंडिया के अंदर एक बहुत बड़ा पॉपुलेशन जो है वो अपर मिडिल क्लास भी नहीं है, सिर्फ मिडिल क्लास में है, ठीक है। तो अब ये मिडिल क्लास पॉपुलेशन एक बार में सात सौ रुपए, छह सौ रुपए, तीन सौ रुपए की बॉटल नहीं लाएगा। पहली बात, रोज ये शैम्पू करते नहीं, रोज जब ये कर नहीं रहे, ठीक है, तो ये इतना बड़ा पैसा अपना मनी एंगेज नहीं करेंगे। तो इनको टैप तो करना है, कैसे किया जाए? तो उन्होंने बहुत सिंपल सी स्ट्रैटेजी यूज करी कि हम क्या करते हैं, शैशे निकालते हैं, एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो तीन तीन रुपए, अच्छा तीन रुपए वाले शैशे निकालेंगे, बहुत इजी होगा लोगों के लिए बाय करना, बर्डन आएगा ही नहीं, ठीक है। तीन रुपए का सैशे होगा, जब उसको करना होगा जाएगा, खरीदेगा और लेके कर लेगा। That is called polycentric orientation, जिसमें तुम अपना बिजनेस जब दूसरी कंट्री में लॉन्च करते हो तो तुम उस कंट्री की रिक्वायरमेंट, उस कंट्री की वांट्स को समझते हो और उसके अकॉर्डिंग अपना प्रोडक्ट डिजाइन और डेवलप कर लेते हो, राइट। सो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो पढ़ते हैं हम जरा। This orientation is followed by multinational companies that understand the difference in business environment between home and foreign countries market.
They modify their strategies as per the needs of the local consumers of the foreign market. It requires companies to undertake intensive market research to understand the characteristics of the market in foreign countries. Of course, आपको पहले बहुत रिसर्च करनी पड़ेगी, एक एक चीज, एक एक एस्पेक्ट को जानना समझना पड़ेगा कि उस कंट्री का हर एक रिक्वायरमेंट जो है वो कैसा है, क्या है, तभी आप इस चीज को कर सकते हैं, वरना आप नहीं कर पाएंगे। आगे, it leads to maximum utilization of local resources as they think a local market can be best created to by human and material resources available in the host country market, है ना। वो मोदी जी कह रहे हैं कि वोकल फॉर लोकल, वही टाइप्स ऑफ कि तुम वहीं के लोगों को, वहीं के रिसोर्सेज को यूज करो ताकि वो अपना क्या कर पाए, एक कनेक्ट कर पाए कि हाँ यार ये तो अपने ही लोग बेच रहे हैं सामान और अपनी ही चीजें मिल रही हैं, अपना ही बना हुआ चीजें मिल रही है, तो दैट इज पॉलीसेंट्रिक, ठीक है। तो ये हमारे पास एक बनता है, एक और तरीका बनता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास देखा है रीजियो। तो जैसे मैंने आपसे बोला, देखो वर्ड को पकड़ो, है ना, तो वर्ड क्या है, रीजियोसेंट्रिक अप्रोच, ठीक है। तो रीजियोसेंट्रिक का मतलब क्या है, ये जो अप्रोच है वो इस बात पे बिलीव करती है कि देखो हमें ये समझना पड़ेगा कि जैसे मैं अगर किसी फॉरेन कंट्री में जा रहा हूँ, लाइक यूएस में जा रहा हूँ, कनाडा में जा रहा हूँ, ऑस्ट्रेलिया में जा रहा हूँ, ऑस्ट्रिया में जा रहा हूँ, डेनमार्क, नॉर्वे, तो अगर मैं किसी कंट्री में जा रहा हूँ तो first I would like to understand the similarities and dissimilarities, है ना। मतलब मैं कोशिश यहाँ पे ये करने की कोशिश करता हूँ रीजियोसेंट्रिक में कि मैं उन्हीं कंट्री में जाकर के अपने बिजनेस को एक्सपैंड करूं जो कंट्री के लोग मेरे जैसा सेम शेयर मतलब इंटरेस्ट रखते होंगे, ताकि मेरा काम आसान हो जाए, ज्यादा रिसर्च पे पैसा खर्च ना हो, ज्यादा मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज पे पैसा खर्च ना हो, सेम इंटरेस्ट के लोग हैं। अब जैसे कि मान लो स्टूडेंट आपने, अब हम इंडिया है ना, एशिया रीजन है हमारा, तो आपने पढ़ा होगा, एक पढ़ा होगा आसियान, लाइक, अ, सार्क, अम, चलो मैं अभी ऑर्गेनाइजेशन के नाम नहीं ले रहा, south east eastern Asian countries आपने पढ़ा है, है ना, साउथ ईस्टर्न एशियन कंट्रीज बोला जाता है, ठीक है, चाइना, फिलीपींस, इंडोनेशिया, ठीक है, जापान, ठीक है, और आपका क्या कहते हैं थाईलैंड, फिलीपींस, वियतनाम, ठीक है, लाओस, ये सारे के सारे क्या है, साउथ ईस्टर्न एशियन नेशंस है, ठीक है। अब जो ये नेशंस है इनका सब कुछ पैटर्न ऑलमोस्ट सेम है। आप कभी भी, आपको जब भी विजिट लगे, आपके पास टाइम हो, आप कभी इन देशों में घूम के आए तो आपको कोई बहुत ज्यादा डिफरेंसेस कंजम्पशन पैटर्न में, बहुत ज्यादा इनके डिमांड पैटर्न में, घरों की बनावट, कल्चर, बहुत डिफरेंसेस नहीं दिखाई देंगे, ऑलमोस्ट सेम है, राइट। तो मैं अपने बिजनेस को ऐसे करूंगा कि भाई मेरे को अपने बिजनेस को इंटरनेशनल लेके जाना है, लेकिन केवल उन देशों में लेके जाना है जो मेरे से सिमिलैरिटी मैच, मैच करते हैं, जिनमें डिसिमिलैरिटीज है उनमें जाना ही नहीं मेरे को, मेरे को कोई मतलब ही नहीं है कि मैं उनमें जाके बिजनेस करूंगा, क्यों मैं रिसर्च पे पैसा लगाऊं। पहले मैंने अपनी होम कंट्री में रिसर्च पे पैसा लगा लिया, उस बिजनेस को जाना समझा, लोगों की रिक्वायरमेंट को समझा, अब फिर दूसरी कंट्री में जाऊं तो नहीं हो रहा भाई। भाई मैं एक काम करूंगा, मैं पूरी एशियन बेल्ट पकड़ लूंगा, ये पूरी जो एशियन बेल्ट है, साउथ एशियन बेल्ट है, इन्हीं में अपना ट्रेड करता रहूंगा, बहुत लोग है, हो जाएगा। सिमिलरली ऐसे आपने मिडल ईस्ट का नाम सुना होगा, है ना, मिडल ईस्ट है। अब मिडल ईस्ट के अंदर तो बहुत सारे जो गल्फ कंट्रीज कहलाती हैं, अब ज्यादातर गल्फ कंट्रीज के अंदर जो पॉपुलेशन है वो मेजोरिटी किसकी है, इस्लामिक, मतलब इस्लाम जो धर्म है सबसे ज्यादा वहां पे लोग मानते हैं, मुस्लिम पॉपुलेशन ज्यादा है। तो अब आप कह रहे हो कि भाई ये तो एथिनो, मतलब ये तो आपके पास क्या हो गया, रीजियोसेंट्रिक हो गया, है ना। क्यों? क्योंकि सारे के सारे सेम रीजन है, तो उनका कंजम्पशन पैटर्न उनका सेम ही रहेगा, क्योंकि जब सारे जब एक ही रिलीजन से हो गए तो उनमें तो सिमिलैरिटी सबसे ज्यादा बनती है ना। तो अब सबसे ज्यादा अगर सिमिलैरिटी बनती है तो सबसे बेस्ट है एक ही स्ट्रैटेजी बनाऊंगा, सारे कवर कर लूंगा। तो ये हमारे पास क्या हो गया, रीजियोसेंट्रिक के बिजनेस को एक्सपैंड करना है, लेकिन कैसे, सिर्फ और सिर्फ उन रीजन में जाके जिनका इंटरेस्ट मेरे साथ बिल्कुल सिमिलर है, उनमें जाकर के, राइट। सो इसमें लिखा हुआ देखो, these similar countries can be grouped into one region and same category can be followed in them, involving balancing between standardization and localization. It lead to setting up of regional offices to overlook operation in countries. जैसे यहाँ पे एग्जांपल देखो, मैं वही बोल रहा हूँ ना, South East Asia, South East Asia में सेम कैरेक्टरिस्टिक्स है, लोगों की हाइट भी देखोगे सेम है, लोगों का जो लाइक जो बॉडी स्ट्रक्चर है मोस्टली उनका भी सेम होता है, फेशियल आप देखोगे तो वो भी सेम रहता है। तो that is called regiocentric approach. ये एक अप्रोच है हमारे पास, और ओरिएंटेशन आप कह सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास geocentric. So the companies with this orientation see the world as a global village without any boundaries. The consume belonging to different countries are a part of global market. देखो अब बात ये आती है कि इसके अंदर और हमने जो एथेनोसिटी पढ़ा उसमें क्या फर्क है। ये भी कह रहे हैं हम दुनिया में किसी में जाके देश ट्रेड करेंगे, और वो भी कह रहे थे भाई जियोसेंट्रिक जो है वो कह रहा है ट्रेड तो तुम दुनिया में कहीं पे भी जाके कर लो, कोई हाँ, कोई मतलब कोई नुकसान नहीं है, कोई हानि नहीं है, लेकिन आप इसके अंदर ये बात नहीं समझोगे कि तुम्हारा होम मार्केट सुपीरियर, आप समझ रहे हो ना। एथेनोसिटी के अंदर क्या था स्टूडेंट, एथेनोसिटी के अंदर, एथेनोसेंट्रिक के अंदर मेन था मैं अपनी कंट्री को सुपीरियर मान रहा था और दूसरी कंट्री को मैं इंफीरियर मान के कि भाई ये तो छोटी मोटी लोकल मार्केट है, कुछ भी बेचूंगा चल जाएगा, है ना, मैं बेचूंगा तो इनको खरीदना ही पड़ेगा, ये ये नहीं होना चाहिए, है ना। ये वाला जैसे इसका एग्जाम्पल मैं दूंगा।
कौन सा आ, आपको भी पता होगा, शेयर चैट नहीं तो स्नैपचैट या कोई तो ऐसा था ना ऐप जिसके सीईओ ने बोला था कि मैंने तो इंडिया तो गरीब देश है, इंडिया जैसे गरीब देश के लिए मैंने तो ये ऐप निकाला ही नहीं था, ये वो जो भी उसने बोला था, ठीक है। अब आपको भी ये बात अच्छे से पता है, उसने एक बार बोली, सारे इंडियंस ने इमीडिएटली अनइंस्टॉल मार दी ऐप और मतलब वो ऑलमोस्ट बर्बाद ही हो गया था बंदा, बाद में स्टेटमेंट चेंज करनी पड़ी। That is that is what we known as ethnocentric, कि भाई तुमने अपने आप को इतना ऊपर मान लिया था और तुमने दूसरी मार्केट को समझा रहे तो फुद्दू मार्केट है, यहाँ तो कुछ नहीं होने वाला, तो अपने में करो, इनको कुछ भी बोलते रहो। तो आ, एक और रिसेंट एक वाक्य याद आ गया मुझे, होपफुली आप लोगों को पता होगा, मालदीव्स का इशू पीएम मोदी जी के साथ हुआ। तो उन्होंने लक्षद्वीप की फोटो डाली और उन्होंने मालदीव्स ने अपने आप को कि हम तो ये हम तो वो, बस एक बार उन्होंने फोटो डाली और मालदीव्स में कंप्लेंट, उन्होंने उसने एक बार कमेंट किया। अब आपको भी पता है फिर मालदीव्स के साथ क्या हुआ, इतने लाखों का, इतने लाखों सॉरी मिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान हो गया। जितने लोग मालदीव जाने वाले थे उन्होंने अपने प्लान कैंसिल कर लिए, होटल बुकिंग कैंसिल करा दी, इतना ज्यादा मालदीव्स को नुकसान सहना पड़ा। तो एथनोसेंट्रिक में ये नुकसान है। जियोसेंट्रिक इस बात की रिस्पेक्ट करता है, वो कहता है they understand the similarities and differences among home and different host markets. The company follow a global strategy which leads to efficient utilization of world's resources and a better quality products for everyone. McDonald's follow geocentric approach where they provide burgers all over the world, but with slight variation as per the taste. Uh, मैं इसका एग्जांपल दे सकता हूँ, मैकडोनल्ड्स का पूरा example. Um, I visited Indonesia once, uh, being, uh, being an Islamic country, like वो एक मुस्लिम कंट्री है, more than 60% of the population जो है, uh, वहाँ पे, um, मुस्लिम की है, ठीक है। तो जो मुस्लिम कम्युनिटी है दे कंज्यूम बीफ, वो बीफ कंज्यूम कर लेते हैं, लाइक हिंदू में और बाकी कम्युनिटीज में लोग थोड़ा कम कंज्यूम करते हैं, बट मुस्लिम्स कंज्यूम कर लेते हैं। तो मैं मैकडोनल्ड्स गया, तो मैं मैकडोनल्ड्स जब गया तो वहां पे चीज बर्गर ऑप्शन था। चीज को मैं चीज समझ रहा था क्योंकि हमारे इंडिया में चीज का मतलब और है, बट वहां पे उन्होंने बता दिया मुझे कि भाई चीज बर्गर जो भी आप चूज करोगे, every cheese burger will have beef, उसमें बीफ होगा ही होगा। उनके बहुत सारे खाने में बीफ था। अब आप समझ रहे हो, जब मैकडोनल्ड्स आप अगर दिल्ली में रहते हो, नॉर्थ के कहीं भी किसी भी पार्ट में रहते हो, और मुझे लगता है पूरे इंडिया में ही, क्योंकि मैं जितने भी पार्ट में घूमा हूं, मैं अभी तक मैंने पूरे इंडिया में कहीं भी मैकडोनल्ड्स को ऐसा बर्गर सर्व करते हुए नहीं देखा।
which has beef in it. क्यों? तो क्यों उनको पता है कि यहाँ पे ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल मैटर हो जाएगा कि अगर मैं बीफ में बर्गर बेचूंगा तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो उसने ये करा ही नहीं, उसको पता है इंडोनेशिया में it will not be a problem, उसने उसने बेचना शुरू कर दिया। This is what I want to try to convey you कि जियोसेंट्रिक पूरी दुनिया को अपनी मार्केट मान के चलते हैं, लेकिन वो इस बात को भी डिनाई नहीं करते हैं कि जो मेरी मार्केट है और जो होम मार्केट है दैट आर डिफरेंट, ठीक है। वो समझते हैं और वो डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट करके अपने आप को बिल्ड करते हैं कि जिससे कि जो बिजनेस है वो आराम से चल सके, उनके लो, लोगों के मैक्सिमम इंटरेस्ट के हिसाब से चल सके, राइट, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं स्टूडेंट मोटिव्स क्या है इंटरनेशनल बिजनेस एक्सपेंशन के। देखो एक बहुत सिंपल सी बात है यार, अब पहला पॉइंट आप देख सकते हैं increase of sales and profit. अब मैकडोनल्ड्स है, यूएस का ब्रांड है, पूरी दुनिया में जाके बिजनेस कर रहा है ना, तो क्या मतलब इसका मोटिव क्या है? मोटिव सिंपल सा है कि आपकी सेल्स बढ़ेगी और प्रॉफिट बढ़ेगा। तो पहला मोटिव तो यही है, क्लियर कट मोटिव है। धंधे को बढ़ाने के पीछे सबसे पहला मोटिव ही प्रॉफिट होता है, बाकी सब बाद में आते हैं, पहला प्रॉफिट आता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। अब स्टूडेंट कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का मतलब क्या है, अब आप ये बात समझो। देखो हर देश अपने किसी किसी चीज के लिए फेमस है, जैसे कि मान लो मैं बात करता हूँ गल्फ कंट्रीज, है ना भाई, गल्फ कंट्रीज को आप जानते हो फेमस किसके लिए, क्रूड ऑयल के लिए। अब वहां पे इतने ऑयल के रिजर्व्स है, इतने ऑयल के रिजर्व्स है कि वो इतने नॉमिनल रेट पर आपको आपके देश में क्या करेंगे, एक्सपोर्ट कर देंगे, इतने नॉमिनल रेट पे एक्सपोर्ट कर देंगे आपको ऑयल, जितना आप अपनी डोमेस्टिक कंट्री में, जितना आप अपनी डोमेस्टिक कंट्री में अपने रिजर्व से कलेक्ट नहीं कर पाओगे। आपको अपनी डोमेस्टिक कंट्री में जब आप सोचोगे भाई हमारे पास भी तो रिजर्व, एक काम करते निकालते तेल, ठीक है, आप तेल निकाल रहे हो और वो अपने देश से निकाल के भेज रहे हैं, लेकिन उनके पास इतना ज्यादा वो अबंडेंस में है, इतना इजीली अवेलेबल है कि उनको बहुत सस्ता पड़ता है। तो that is known as competitive advantage कि देयर आर सर्टेन थिंग्स जिनको तुम बहुत सस्ते में बना लेते हो, तो अगर दूसरा देश उसको बनाने का ट्राई भी करेगा तो वो उतने सस्ते में बना ही नहीं पाएगा, और क्योंकि वो उतने सस्ते में बना नहीं पाएगा तो तुम्हें कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है, जाओ जाके बेचो और पैसा कमा लो। That is product decline in domestic market. देखो आप अपना प्रोडक्ट अपनी मार्केट में बेच रहे हो, लेकिन एक होता है ना सैचुरेशन के लोग ऊब जाते हैं एक प्रोडक्ट से कि यार चल ठीक है, तो उसकी वजह से उसका कंजम्पशन आपकी कंट्री में कम हो सकता है। That is why you should try different and different markets, क्योंकि जब आप नई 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 मार्केट में जाते जाओगे तो इससे आपके डायमेंशन बढ़ेंगे, क्योंकि आपके डोमेस्टिक मार्केट में तो अब लोग उसको उतना पूछ नहीं रहे, राइट, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है इकोनॉमीज ऑफ स्केल। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। जब आप अपने बिजनेस को दूसरी कंट्रीज में एक्सपैंड करेंगे स्टूडेंट्स, तो उससे होगा क्या, उससे ये होगा कि आप अपने बिजनेस को इकॉन लाइक बल्क में करोगे। बल्क में करने से हमेशा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन लो हो जाता है।
डाइवर्सिफाइंग रिस्क। अब डाइवर्सिफाइंग रिस्क का मतलब क्या है? अब एक बात समझो, अभी रिसेंट की बात करता हूं भाई, इसराइल है, इसराइल का गाजा के साथ प्रॉब्लम हुआ, मींस पैलेस्टीन के साथ। अब एक बात समझो, इसकी वजह से इन दोनों कंट्रीज की जो भी प्रोडक्ट्स होंगे, ठीक है, जो भी कंट्री का प्रॉब्लम होगा वो सफर कर रहा होगा। लेकिन अगर इसराइल के कुछ बिजनेस मान लो इंडिया में, कुछ बिजनेस चाइना में, अलग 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 कंट्रीज के अंदर है, तो अगर इसकी होम कंट्री की वजह से इसको कोई प्रॉब्लम रिस्क आ भी रहा है, दिक्कत आ भी रही है, तो बाकी जगह से तो प्रॉफिट आ रहा है ना स्टूडेंट्स, बाकी जगह तो लोग बैठे हुए हैं ना जहां से इसको पैसा आ रहा है। जैसे मैं आपको बताता हूँ जापान के बारे में, जापान ने क्या कर रखा है, जापान को पता है कि उसकी लोकेशन ही ऐसी है कि जिसकी वजह से उसके साथ नेचुरल कैलेमिटीज हमेशा रहेंगी रहेंगी, कंसिस्टेंट रहेंगी, and Japan simply can't avoid, वो उसको अवॉइड भी नहीं कर सकता, कंसिस्टेंटली रहेंगी। अब प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है? प्रॉब्लम ये आ रही है कि जापान फिर बचाए कैसे अपने आप को। जापान ने बहुत स्मार्टली इंडोनेशिया में, अगेन वही बात करता हूँ रीजियो सेंट्रिक की, तो जापान ने क्या किया, जापान ने अपने रीजन की जितनी भी कंट्रीज है उन सब में बहुत अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट कर दी, ठीक है। मतलब इंडोनेशिया का आप कभी भी टाइम लगे तो इंडोनेशिया के जकार्ता जो कैपिटल है उस पर जाएं, चाइना और जापान ने अपनी इन्वेस्टमेंट से भर दिया उस देश को, क्योंकि भाई पैसा कमाना है, इन्वेस्टर के लिए कंट्री मैटर नहीं करती, इन्वेस्टर के लिए रिटर्न मैटर करता है, ये बताओ कहां से आ रहा है, मैं वही लगा दूंगा। तो जापान ने बहुत स्मार्टली सब में इन्वेस्ट कर दिया। अब जापान को फायदा क्या हो रहा है स्टूडेंट? अब जापान को बहुत सिंपल सा फायदा ये हो रहा है कि इन्वेस्टमेंट कर रखी है, अपने देश में अगर कोई दिक्कत आ भी गई तो दूसरे देश के इन्वेस्टमेंट से रिटर्न्स आएंगे एंड जापान will cover कर लेगा, तो ये आपको एक और फायदा होगा, राइट। नेक्स्ट है वो सैचुरेशन, जो हमने सेम पॉइंट है, तो वो सेम पॉइंट की बात हो गई कि सैचुरेशन आपके डोमेस्टिक मार्केट में लोग इतना नहीं प्रेफर कर रहे हैं, तो it would be a better idea कि आप क्या करें, अपने बिजनेस को दूसरे दूसरी कंट्रीज में लेके जाएं तो फायदा होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है सीकिंग रिसोर्सेस। रिसोर्सेज सीक, अब देखो आप अपनी कंट्री में काम करे जा रहे हो, भाई आपकी कंट्री के रिसोर्सेज हो गए खत्म, अब आप दूसरी कंट्रीज में जाएं, वहां पे आपको और रिसोर्सेज मिलेंगे, उनको यूज करो, और लेबर मिलेगी चीप रेट पे, उनको यूज करो और अपने काम को और एक्सपेंड करो। And that is the reason ना स्टूडेंट कि यूएसए से एमएनसीज इंडिया में आके काम कर रही है। क्यों कर रही है? इसीलिए क्योंकि उनको पता है कि इंडिया में अभी भी रिसोर्सेज अबंडेंस में है और लेबर बहुत चीप है, तो भाई दोनों चीजों में हमें फायदा हो जाएगा, तो ये आपको फायदा होता है। नेक्स्ट है economic policies in foreign countries. देखो पता है क्या होता है कि ना, क्योंकि इंडिया और चाइना ये दो दोनों देश 1947 में India got freedom, while China got freedom in 1949। अब इन दोनों देशों को ये था कि भाई अपना ग्रोथ कैसे करें, तो चाइना ने बहुत जल्दी इस चीज को समझा। चाइना ने अर्ली 1980s के आसपास ही स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना दिए। अब पहले आप समझो ये क्या होता है स्टूडेंट। कोई देश चाहता है कि किसी भी तरीके से फॉरेन के देश उस देश में आकर के दबा के इन्वेस्टमेंट, कोई भी देश ये चाहेगा, ठीक है, कि जितना ज्यादा पॉसिबल हो सके फॉरेन के देश आए और तुम्हारे देश में क्या करें, आकर के इन्वेस्टमेंट करें।
अब वो क्यों आएंगे? वो इसलिए आएंगे, आप उन्हें बना के देते हो स्पेशल इकोनॉमिक जोन, अलग से एरिया बना के देते हो, ऐसे एरिया जो पोर्ट के पास होता है, जिससे कि फायदा क्या हो, जिससे कि फायदा ये हो कि वो पर्सन जो है वो फॉरेन इन्वेस्टर आएगा, अपना सामान यहाँ पे बनाएगा, आप उसको लैंड बहुत कंसेशनल रेट पे देते हो, आप उनको टैक्स बहुत कम कर देते हो, आप उनको इलेक्ट्रिसिटी पे और बाकी बहुत चीजों पे सब्सिडी देते हो, इतना सस्ता करते हो कि उनके पास ऑप्शन ही ना बचे but to invest in your country. ठीक है, इससे फायदा क्या हुआ? इससे फायदा ये हुआ कि आपको आपके देश में तो आपने बिजनेस खड़ा कर लिया, लेकिन उस बंदे को क्या फायदा हुआ जो कंपनी लेके आया, कंपनी जो लेके आया उसको सस्ते में बना गया काम। तो दैट इज द थिंग कि इकोनॉमिक पॉलिसीज आपको समझना चाहिए कि वर्ल्ड की बहुत कंट्रीज हैं जिनको अपने आप को ग्रो करना है, तो जिनको अपने आप को ग्रो करना है, अगर आप एक बड़ी कंपनी है तो वो आपको कुछ भी ऑफर करने को तैयार हो जाएंगी, बस आप उनकी कंट्री में इन्वेस्ट करें ताकि उनकी कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर और उनकी कंट्री का जीडीपी ग्रोथ हो सके, राइट। एंड है रिएक्शन टू कॉम्पिटिटर्स। ठीक है, अब इसमें और हमें क्या समझना है, और हमें ये समझना है कि देखो क्योंकि आपकी कंपनी ऑलरेडी एक अच्छा नाम कमा चुकी है, ठीक है, तो आपको ये देखना होता है कि जब मैं दूसरी कंट्रीज में जाऊंगा तो मेरे कॉम्पिटिटर्स कैसे रिएक्ट करेंगे, ठीक है, क्या वो मार्केट में रहेंगे या वो मेरी कंपनी के एक्सपेंशन की वजह से अगर वो भी चला गया मार्केट से, तो सोचो ना पूरा स्टेक, पूरा जो शेयर है मतलब बिजनेस का, वो किसके पास आ जाएगा, वो मेरे पास आ जाएगा, राइट स्टूडेंट। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास सारी बात हो गई कि जब हम इंटरनेशनल बिजनेस करते हैं तो कौन-कौन सा ओरिएंटेशन और यू कैन से कौन-कौन सी अप्रोच से कर सकते हैं, और इंटरनेशनल बिजनेस जब हम करते हैं तो उस इंटरनेशनल बिजनेस को करने के मोटिव्स क्या है, मैं किस मोटिव से अपने बिजनेस को अपने देश से किसी दूसरे देश में लेकर के जाता हूं, राइट। तो होपफुली स्टूडेंट यहां तक कि हमारी जितनी भी बातें हैं, जो भी बातें हैं, आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। देखो पार्ट वन जो हमारी वीडियो का था उसमें हमने ये समझा था कि ग्लोबलाइजेशन क्या है, राइट, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन है तो इंटरनेशनल बिजनेस पॉसिबल है। फिर हमने सेकंड जो पार्ट था उसमें ये समझा कि इंटरनेशनल बिजनेस और डोमेस्टिक बिजनेस में क्या डिफरेंसेस हैं, राइट, क्या उसके फायदे हो सकते हैं ग्लोबलाइजेशन के, क्या उसके नुकसान हो सकते हैं ग्लोबलाइजेशन के, ठीक है। थर्ड पार्ट में हमने ये पढ़ लिया कि इंटरनेशनलाइजेशन का जो प्रोसेस है वो प्रोसेस कैसे फॉलो होता है, क्या चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ सकते हैं और उन चैलेंजेस को फेस करने के पीछे का आपका मोटिव क्या है, क्यों करना चाह रहे हो आप वो challenges face. Next lecture which will the which will be the fourth tranche of this like part, ठीक है, तो उसमें हम बात करेंगे।
फोर्थ पार्ट के अंदर, फोर्थ ट्रांच के अंदर हम बात करेंगे स्टूडेंट कि जब हम इंटरनेशनल बिजनेस कर रहे होते हैं, मतलब कोई भी जब हम इंटरनेशनल बिजनेस कर रहे होते हैं, किस किस तरीके से किया जा सकता है। अभी तक तो हम समझ रहे हैं कि बिजनेस कर लो, बिजनेस कर लो, बिजनेस कर लो, बिजनेस कर लो, फॉरेन चले जाओ, बिजनेस कर लो, फॉरेन चले जाओ, बिजनेस कर लो, ये फायदा ये नुकसान। तरीका क्या है? लाइक इफ आपके पास सच में कैपिटल है, आप सच में एक ब्रांड है, सच में आपका कोई बिजनेस चल रहा है और आप चाहते हो कि दूसरे देश में आप बिजनेस करो, तो what are the various modes जिनके थ्रू आप इंटरनेशनल बिजनेस कर सकते हैं। तो ये हम करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, नेक्स्ट पार्ट के अंदर, और उसी के साथ हमारा जो पूरा फर्स्ट चैप्टर है स्टूडेंट वो क्या हो जाएगा, that will be completed. Okay, तो till then bye, keep the till here, पढ़ते रहना साथ साथ में, सही से रहना, ठीक है। Bye, see you in the next video.